Hello friends, welcome to my channel. देखिए, आज हम गोपाल जी की सिलाइयों से bedsheet बनाने जा रहे हैं। तीन कलर लिए हैं, नौ नंबर की सिलाई है। अगर आपकी गोले वाली ऊन है नॉर्मल तो आप दस नंबर की सिलाई लेंगे। ठीक है, देखिए येलो कलर से मैं फंदे डालूँगी। फोर फोर के मल्टीप्लाई में हम फंदे डालेंगे। देखिए मैं इसे एक तरफ नोट लगाऊँगी। ये मेरा येलो कलर छोटा है इसलिए मैंने रेड के साथ इसको लपेट दिया है। अब मुझे चालीस फंदे डालने हैं। ये खींचा हुआ धागा मैं उंगली की सहायता से ऊपर रखती हूँ और इस धागे को ऐसे खींच लेती हूँ। ये देखिए मैं चालीस फंदे डाल के आपको ऐसे फिर दिखाती हूँ। बहुत आसान और बड़ी जल्दी हमारे ऐसे फंदे बनते हैं। ठीक है, फोर फोर के मल्टीप्लाई में हमें डिज़ाइन डालना है। देखिए फ्रेंड्स, मेरे चालीस फंदे पूरे हो गए हैं, फोर्टी फंदे डाले हैं मैंने। अब मैं ऐसे उल्टी उल्टी बनाऊंगी पहले अपनी चार सिलाइयाँ, दो आगे से और दो उल्टी तरफ से, सामने से भी सीधी, उल्टी तरफ से भी ऐसे उल्टी सिलाई डालनी है मुझे। दिखाती हूँ मैं आपको उल्टी तरफ आके। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक सिलाई निकाल ली है, एकदम ऐसे खुली बन गई। आप ऐसे अपने kanhaji के बेड के ऊपर लगा के देखिए, अगर छोटी होगी तो चार फंदे कम कर दीजिएगा, अगर आपका बेड बड़ा होगा तो चार फंदे आप बढ़ा लीजिएगा। उस हिसाब से आप चार चार फंदे बढ़ाइएगा और चार चार ही कम कीजिएगा, क्योंकि हमारा डिज़ाइन चार चार में बनेगा। एक सिलाई डाल के आपको ऐसे मिन के देखना है kanhaji का बेड कि ये हमारी लंबाई सही आती है, चौड़ाई। ठीक है, अब उल्टी तरफ से मैं उल्टी सिलाई निकालूंगी, सामने से भी उल्टी। मैं ये चार सिलाइयाँ निकाल के आपको फिर आगे दिखाती हूँ। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपनी चार सिलाइयाँ निकाल ली। ऐसे देखने में दो मेरी उल्टी सामने से दिख रही हैं और दो उल्टी तरफ से। ठीक है, अब मैंने अपना सेकंड कलर ले लिया है। अब आप देखिएगा, जैसे ही हम पहली सिलाई डालेंगे सेम हमारी थर्ड और उसके बाद उतनी ही सिलाइयाँ वैसी ही बनेंगी। सिर्फ दो सिलाइयों का डिज़ाइन है। एक फंदा हम रेड बनाएंगे, एक दो तीन फंदे हमने उतार लिए, इनको हमें बनाना नहीं है। धागा ढीला छोड़ेंगे, नॉर्मल सा, ज़्यादा ढीला भी नहीं और कसेंगे भी नहीं। चौथा फंदा हम अपना फिर रेड बनाएंगे। एक दो तीन फंदे हमने स्किप कर लिए और चौथा फंदा हम अपना रेड बनाएंगे। ये धागा हम बिल्कुल नहीं खींच रहे पिछला, आराम से बना रहे हैं। ये तीन फंदे उतरेंगे और ये चौथा फंदा ऐसे सीधा बन जाएगा। तीन फंदे ऐसे सामने सिलाई करके उतरेंगे, चौथा फंदा मेरा सीधा बन जाएगा। दो और ये तीन, चौथा फंदा सीधा। एक दो तीन फंदे उतर गए, चौथा फंदा मेरा बिल्कुल सीधा। देखिए डिज़ाइन बहुत आसान है, लेकिन जब हमने kanhaji के नाम से इसकी bedsheet बना दी तो ये बहुत सुंदर बन गया।
ये देखिए तीन और एक रेड, लास्ट में मेरे पास तीन फंदे आए हैं, तीनों को मैं ऐसे उतार लूँगी, अपनी सिलाई में ले आऊँगी। ठीक है, तीन फंदे मेरे येलो हैं, एक फंदा मेरा रेड है। येलो मैंने उतारे हैं, रेड मैंने बनाया है। अब उल्टी तरफ देखिएगा, सबसे पहला फंदा मैं अपना रेड बनाऊंगी। सेम आपको इसी तरह करना है हर बार। ठीक है, आगे से एक फंदा मुझे येलो उतारना है। देखिए मेरे एक रेड है, इसकी दोनों तरफ दो येलो हैं। अब मैं तीन फंदों को रेड बनाऊंगी। जो तीसरा बीच वाला फंदा है उसके एक पहले रेड, एक बाद में रेड। एक फंदा मेरा येलो उतरेगा, ये दो मेरे रेड बन जाएंगे और ये तीन, एक रेड है उसके दोनों तरफ से एक एक मुझे रेड बनाना है। बस हमें दूसरी सिलाई यही ध्यान रखनी है। एक फंदा उतरेगा, जो पहले रेड है उसके दोनों तरफ हमें रेड फंदा बनाना है। ये हमारे तीन फंदे अब रेड बन रहे हैं, एक फंदा अपना येलो उतर रहा है, एक उतरेगा और ये तीन फंदे मेरे रेड बन जाएंगे। एक उतरेगा, तीन फंदे मेरे रेड बन जाएंगे। सेकंड सिलाई है ये डिज़ाइन वाली, चार सिलाइयाँ हमने सिंपल निकाली हैं उल्टी उल्टी। ये डिज़ाइन की मेरी दूसरी सिलाई है। बस हमें यही दो सिलाइयाँ रिपीट करनी है डिज़ाइन वाली, बाकी हमारी प्लेन सिलाइयाँ हैं। ये जो रेड है इसके दोनों तरफ से एक एक फंदा हमें रेड बना के एक रेड को तीन रेड बना देना है। अब लास्ट में मेरे दो रेड बन गए। ठीक है, अब देखिएगा ये येलो धागा है, इसको ऐसी सिलाई पे घुमा के ऊपर ले आएंगे इस तरफ, ये ऐसे ऊपर आ जाएगा। ठीक है, अब मुझे रेड कलर की दो सिलाइयाँ घुमानी है, एक सामने से एक उल्टी तरफ से, सामने से सीधी, उल्टी तरफ से उल्टी। बस हमारा इतना ही डिज़ाइन है। ये बहुत ही आसान डिज़ाइन है, बड़ा प्यारा बन गया ये। ये देखिए सामने से सीधी सिलाई उतरेगी रेड कलर की। डिज़ाइन वाली सिर्फ दो सिलाइयाँ हैं हमारी। एक बार और दिखा देती हूँ आपको, बाकी हमारी इसी तरह रिपीट होगी और लंबाई बढ़ती जाएगी। ठीक है, ये पूरी सिलाई से सीधी बनेगी। उल्टी तरफ आके दिखाती हूँ आपको। देखिए फ्रेंड्स, सामने से हमने सीधी सिलाई उतार ली है। अब उल्टी तरफ से मेरी पूरी सिलाई उल्टी बनेगी। बस हमारी एक कलर की चार सिलाइयाँ निकलेंगी। ठीक है, ये पूरी सिलाई उल्टी बना के लास्ट पे आके दिखाती हूँ सीधी तरफ। देखिए फ्रेंड्स, मेरी उल्टी सिलाई निकल गई है। एक कलर की मेरी चार सिलाइयाँ निकली हैं, दो बिल्कुल प्लेन लिखनी है, एक सामने से सीधी, उल्टी तरफ से उल्टी, सिर्फ दो सिलाइयों पर डिज़ाइन है। दोबारा मैं एक बार रिपीट कर देती हूँ। डिज़ाइन वाली पहली सिलाई ऐसे बनेगी, एक येलो एक, दो, तीन उतरेंगे, चौथा फंदा येलो बनेगा। एक, दो, तीन उतरेंगे, चौथा फंदा बनाएंगे येलो कलर से। एक, दो, तीन उतरेंगे, चौथा फंदा येलो कलर से बनाएंगे सीधा। एक, दो, तीन, चौथा फंदा येलो कलर से। दो, तीन, चौथा फंदा येलो कलर से। ये डिज़ाइन की पहली सिलाई है। जब भी हम कलर चेंज करेंगे ऐसे ही बनाएंगे। दो, तीन, चौथा फंदा येलो कलर से। एक, दो, तीन, चौथा फंदा येलो कलर से। सिर्फ पहली सिलाई है डिज़ाइन की और दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से बनेगी, बाकी बिल्कुल प्लेन बनेगा। ठीक है, अब दूसरी सिलाई देखिएगा ध्यान से। सिर्फ दो सिलाइयाँ बनती हैं, एक सामने से एक उल्टी तरफ से। बाकी डिज़ाइन बहुत आसान है। देखिएगा, अब तीन है मेरे पास रेड, एक फंदा येलो, एक उतर जाएगा। अब आगे एक फंदा येलो है, दो रेड, इन तीनों को मुझे येलो बनाना है। एक, दो, तीन फंदे, ये रेड बीच वाला उतरेगा, आगे वाले येलो बन जाएंगे। ये तीन रेड हैं, तीन में से एक येलो बन जाएगा, बीच वाला रेड ही रहेगा, जो इस तरफ है वो इस तरफ येलो में मिल जाएगा। अब मेरे उल्टी तरफ से तीन फंदे येलो बन रहे हैं, एक फंदा मैं अपना रेड उतार रही हूँ। रेड वो वाला उतरेगा जो तीन फंदों के बीच में है, साइड वाले इसके साथ मिल जाएंगे येलो के साथ। ये देखिए, ये तीन फंदे हैं, इसमें से एक इस तरफ आ जाएगा, एक उतर जाएगा, एक इस तरफ येलो बन जाएगा। बस हमें यही दो सिलाइयाँ ध्यान से बनानी है, बाकी हमारी पूरी सिलाइयाँ बीच में प्लेन बनेंगी। दो सिलाइयाँ डिज़ाइन वाली, दो प्लेन, दो डिज़ाइन वाली, दो प्लेन। हर दो से चार सिलाइयों के बाद हम अपना कलर चेंज करेंगे। ठीक है, देखिए मैंने अब रेड कलर लिया है, उसके बाद मैंने येलो बना लिया है। अब दो सिलाइयाँ मुझे प्लेन येलो की निकालनी है, सामने से सीधी, उल्टी तरफ से बिल्कुल उल्टी। ठीक है, फिर सामने आके दिखाती हूँ मैं आपको। ओके, देखिए फ्रेंड्स, मेरी येलो भी दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। ठीक है, अब मैं अपना तीसरा कलर ले रही हूँ। ये मैंने ग्रीन कलर लिया है। इससे आगे स्टार्ट उसी तरह करना है हमें डिज़ाइन। एक फंदा बनाएंगे, तीन उतारेंगे, एक बन गया, तीन उतर गए, एक बन गया, तीन उतर गए। उल्टी तरफ आपके दिखाती हूँ आपको एक बार और। ठीक है, एक फंदा बनाना है, तीन उतारने हैं। देखिए फ्रेंड्स, उल्टी तरफ से ये ग्रीन है, ये इसके साथ वाले दो, एक इस तरफ इस ये ग्रीन बन जाएंगे, ये ग्रीन बन जाएंगे, बीच वाला हम उतारेंगे। ठीक है, बस हमारा बहुत आसान सा डिज़ाइन है। एक सबसे पहला ग्रीन बना के बीच वाला उतारेंगे, आगे तीन ग्रीन, एक दो तीन, एक उतर जाएगा, आगे तीन फंदे ग्रीन।
एक उतर गया, तीन फंदे ग्रीन। ठीक है, सामने आके दिखाती हूँ आपको। देखिए फ्रेंड्स, हमारी डिज़ाइन वाली दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब हम ग्रीन कलर से सामने से सीधी उल्टी तरफ से उल्टी दो सिलाइयाँ डाल लेंगे। उसके बाद फिर येलो कलर, फिर रेड, इसी तरह हम अपना कलर बढ़ाते जाएंगे, डिज़ाइन बनाते जाएंगे। सिर्फ दो सिलाइयाँ हमारी डिज़ाइन वाली है, बाकी दो प्लेन है। एक कलर की चार सिलाइयाँ हैं। ठीक है, इसकी लंबाई बढ़ा के मैं आपको फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारा डिज़ाइन कुछ ऐसा बना है, बार बार हमने रिपीट किया है। रेड, फिर येलो, फिर green, yellow red green, yellow red green, इसी तरह आप बार बार रिपीट करते जाइए। सिर्फ दो सिलाइयाँ हमारे डिज़ाइन की है, बाकी बिल्कुल प्लेन डिज़ाइन है। सिर्फ कलर चेंज करना है, एक कलर की चार सिलाइयाँ। आप लंबाई अपने kanhaji के बेड के साथ ऐसे मिन के देख लीजिए। चौड़ाई मैंने आपको बता दी है, चालीस फंदों की है। इसकी मैं आपको थोड़ी सी दिखाती हूँ कितनी बनी है ये। देखिए फ्रेंड्स, इसकी चौड़ाई चालीस फंदों की सात इंच के करीब बन गई है, पौने सात तक है। आप इस हिसाब से देख लीजिए, ये चालीस फंदे हैं, फोर्टी, ठीक है, साढ़े छः पौने सात तक आई है। इसकी लंबाई आप अपने बेड के kanhaji के बेड के हिसाब से रखनी पड़ेगी आपको। ठीक है, अब मैं इसको देखिए दो सिलाइयाँ मैंने अपना येलो कलर चार सिलाइयाँ डाल के कंप्लीट कर लिया है। अब शुरू में हमने चार सिलाइयाँ उल्टी डाली हैं, इसी तरह लास्ट में मेरी चार सिलाइयाँ उल्टी बन जाएंगी। येलो चार सिलाइयाँ बनाने के बाद हमें चार सिलाइयाँ उल्टी बनानी है, दोनों तरफ से उल्टी, जैसे हमने शुरू में बनाई थी, सामने से भी उल्टी तरफ से भी दिखाती हूँ आपको। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो सिलाइयाँ उल्टी निकाल ली सामने से, एक सिलाई मेरी उल्टी उल्टी तरफ से निकली, ये दिखने लगी हैं दो सामने। अब मैं इन फंदों को अपनों को बंद कर दूँगी। दो में सिलाई डालेंगे, एक बनाएंगे, दो में सिलाई डाल के एक आगे से दो का एक, वापस फंदा एक आगे से दो का एक, वापस फंदा एक आगे से दो का एक। ये मैं अपने पूरे फंदे आपको बंद करके फिर दिखाती हूँ। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, लास्ट के दो फंदे रह गए हैं, इनको भी हम इसी तरह कम करेंगे और इसको एक बार और बना के ऐसे धागा खींच देंगे, ये हमारा नोट लग जाएगा। अब हम इसको यहाँ से कट कर देते हैं। हमारी bedsheet तैयार है। देखिए अब लटकन लगाएंगे हम और अपने कुशन्स भी बनाएंगे इनके साथ। देखिए फ्रेंड्स, लटकन हम वैसे ही तैयार करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। यहाँ पे हमारा जोड़ है, देखिए जहाँ शुरू किया है वहीं पे इसको ऐसे कट करेंगे। ठीक है, इसी तरह हम जितने हमें शीट में लगेंगे बना के रख लेंगे, ऐसे ही कट कर करके दो कलर से।
आप देख लीजिएगा, इस तरफ मैं अपना ग्रीन कलर लगा लूँगी और इस तरफ रेड कलर, जो आपके पास ज़्यादा ऊन है उसके बनाइएगा, ठीक है। देखिए ऐसे पकड़ेंगे, एक सार करना है हमें, एक यहाँ पे लगा लीजिए शुरू में ही। देखिए नौ नंबर की सिलाई से हमने इसको तैयार किया है, आराम से ही अंदर चला जाएगा। ये देखिए ऐसे इतना लेके आना है हमें बाहर और दोबारा ऐसे पकड़ के इसके अंदर से निकाल के ऐसे छोड़ देना, ऐसे खींच देंगे, ठीक है। एक बार और देख लीजिएगा, थोड़ा दूर दूर लगा लेंगे। ऐसे करके हमें एक सार करना है अंदर ही, ऐसे लेके आना है बाहर। सॉरी मेरे छुट गए धागा। दोबारा ऐसे निकाल के इसको ऐसे खींच देंगे, अच्छे से खींच देंगे, ये हमारे लटकन ऐसे लग जाएँगे। यहाँ पे मैं ग्रीन लगाऊंगी और इस तरफ मैं अपने रेड लगाऊंगी, दिखाती हूँ आपको लगा के, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, कुशन बनाने के लिए सेम वही डिज़ाइन बनाया है मैंने। थर्टी सिक्स फंदे डाले थे, चार सिलाइयाँ उल्टी बनाई, एक दो तीन डोरे डाल लिए, तीन डोरे कंप्लीट हो गए। ग्रीन की मेरी लास्ट में चार सिलाइयाँ निकल गई थी, चार सिलाइयों का डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। उसके बाद में मैंने अपनी फिर ये चार सिलाइयाँ उल्टी डाल ली, दो सामने से दो उल्टी तरफ से, और उनको बंद कर दिया, ठीक है। ये मेरी देखिए चादर के दो डिज़ाइन कलर में से, तीन कलर में से दो कलर का मैंने ये कुशन बनाया है। बहुत आसान है, जिस तरह मैंने आपको ये डिज़ाइन बताया है उसी तरह मैंने ये बनाया है। थर्टी सिक्स फंदे डाल के एक दो तीन मेरे ये लहरिए दिख रहे हैं, चौथा लहरिया ये ग्रीन आ गया ऊपर, ग्रीन कलर से शुरू किया, ग्रीन से ही मैंने बंद कर दिया, ठीक है। अब देखिएगा इसको मैं ऐसे राउंड में, इसके अंदर हमें कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। टाइट हाथों से देखिए मैंने ऐसे इसको अंदर कर लिया। ये धागा ऐसे अंदर करेंगे, जितने भी धागे हैं इस तरफ से अंदर करेंगे जहाँ पे हमने धागे अपने कट किए हैं, वरना ऊपर सफाई नहीं आएगी। ये धागा मैंने लंबा कट करके सुई में डाल लिया है, ठीक है। देखिए ये सभी धागे अंदर रख के ऐसे राउंड में घुमाना है हमें इसको। ये धागा बाहर रखना है हमें सिलने के लिए। ये देखिए डोरे के साथ ऐसे डोरा मिलाना है हमें, हाथ के साथ एक सार करेंगे दोनों साइड से। ये सुई में धागा देखिए मेरा अंदर आ गया, इसको मैं ऐसे ऊपर लेके आऊँगी जहाँ पे मुझे सिलना है। देखिए यहाँ पे सिलाई लाएंगे, ये डोरे के साथ हम डोरा मिलाएंगे। थर्टी सिक्स फंदों पे मैंने ये डिज़ाइन डाला है। ये जोड़ है मैंने इकट्ठा करके इसको यहाँ पे सिल दिया है।
इस तरफ आ गए हम दूसरी तरफ। ये देखिए हमारा कुशन एकदम बढ़िया बन गया, एकदम गोल बन गया। अब एक दो टांका ऐसे लगा लेते हैं, वैसे तो ये खुलेगा ही नहीं। इस तरफ से ऐसे दूसरी तरफ ले आएंगे सुई को आराम से, दोबारा फिर इस तरफ ले जाएंगे, ठीक है। देखिए हाथ से हम ऐसे इसकी शेप ठीक कर लेंगे। यहाँ पे नोट लगा के मैं धागा कट कर दूँगी। धागा निकल गया। इसको ऐसे अंदर ला के हमें धागा अंदर छुपाना है, इस तरफ से कट कर देना है। एक लटकन तैयार करेंगे यहाँ पे लगाने के लिए येलो कलर से। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है, बारह तेरह बारह ऐसे कर लीजिए। इतना लंबा धागा लेना है हमें, इसको कट कर देना है। इस धागे को सुई में डाल के दिखाती हूँ मैं आपको, ठीक है। ये धागा मुझे सुई में डालना है, ठीक है। देखिए मैंने अपना धागा सुई में डाल लिया है, सॉरी ये निकल गए हैं। इसे राउंड में इकट्ठा करके इसे निकालूंगी मैं हाथ में से। सुई के साथ टाँका लगाऊंगी, सभी फंदे मेरे अंदर आने चाहिए। ऐसे सामने करके ऐसे टाँका लगाएंगे दोबारा। एक बार और लगा देंगे ऐसे, अच्छे से पक्का कर देंगे इसको, ठीक है। अब एक तरफ से ऐसे खोल देंगे इसको। एक तरफ हमने नोट लगा लिया है, एक तरफ से इसको कट कर देंगे इसे, अच्छे से शेप देंगे। फालतू धागे कट करेंगे। अब एक बार ऐसे पकड़ के, धागा थोड़ा बड़ा रखिएगा, एक बार ऐसे पकड़ के ऊपर ऐसे घुमा देंगे इसको। ये छोटा है, एक ऐसे दो बार घुमा के यहाँ पे पक्का नोट लगा देंगे। जो धागा घुमाया है उसके ऊपर ही नोट लगाना है हमें, ताकि हमारा ये खुले ना। इसे बीच से निकाल के ऐसे नोट लगाएंगे, ठीक है। इस धागे को हम बीचों बीच लेके आएंगे ऊपर। देखिए हमारे लटकन ऐसे बन गया। एक मोती डालेंगे जो हमारा साफ है, एकदम देख लीजिएगा कौन सा हिस्सा है, इसको बीचों बीच यहाँ पे ऐसे लगा देंगे। यहाँ पे नोट लगाएंगे, येलो के ऊपर ले आइए ताकि हमारा नोट भी ना दिखे।
मेरा धागा छोटा रह गया है, ऐसे नोट लगा के इसको दोबारा अंदर दूसरी साइड ला के धागा हमें कट करना है, ठीक है। अंदर ही अंदर दूसरी साइड ले आई हूँ, यहाँ पे नोट लगाया था और उस तरफ हमारा धागा चला गया, ठीक है। देखिए एक मैंने इस कलर का बनाया है, एक मैंने रेड कलर का बना दिया। ये हमारी चादर है, एक इस कलर का है और ये मैंने रेड कलर से बना दिया, ठीक है फ्रेंड्स। लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को और बताइएगा आपको कैसी लगी। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरी बहन बार बार कमेंट कर रही थी कि प्लीज़ बताओ, ओके रिप्लाई ज़रूर कीजिएगा आपको कैसा लगा, ठीक है। Bye bye.